नमस्कार दोस्तों, आज हम टीवी देख रहे हैं और कौन से माध्यम से देख रहे हैं और दुनिया हो चुकी है डिजिटल, लेकिन अभी भी हम बहुत सी चीज़ें हैं जो पुराने ज़माने के तरीक़ा से चला रहे हैं और देख ही रहे हैं। टीवी तो बड़ी ले आते हैं, लेकिन उस टीवी में चलाना क्या है ये नॉलेज आपको कोई नहीं बता रहा है। खुद मार्केट में जो बैठे हुए हैं दुकानदार, वो भी आपको नहीं बता पा रहे हैं, सही तरीके से नॉलेज नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि उनका काम है टीवी बेचना और आपका काम है टीवी चलाना। लेकिन आप चलाओगे किससे और देखोगे कैसे दोस्तों, आज का वीडियो इसी के ऊपर है। और चलिए हम समझ लेते हैं कि आखिर टीवी में चैनल या वीडियो देखने का सबसे बेस्ट तरीका कौन सा है और किस कौन से माध्यम से आपको सबसे बेस्ट सुविधाएं मिलने वाली है।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन दबाओ।
शुरुआत से शुरू करते हैं कि आखिर सबसे स्टार्टिंग में हम क्या देखते थे। दोस्तों सबसे स्टार्टिंग में हमारे पास थी डब्बा टीवी, ये कांच वाली, बहुत वजनदार और इसको एक लोडिंग में ले जाना पड़ता था। ये वाली टीवी आज की तारीख में बंद हो चुकी हैं, न्यू बनना चक बंद हो गई हैं, कुछ लोगों के घर पर रखी हुई हैं तो उनका यूज भी कर रहे हैं। लेकिन उस ज़माने में हम क्या देखते थे, उस ज़माने में हम एनालॉग सिग्नल से टीवी देखा करते थे। एक केबल रहती थी, आर जी सिक्स केबल जिसको हम बोलते हैं, कॉक्सिल केबल बोलते हैं जिसको, वो लगती थी और वो कॉक्सिल केबल से एनालॉग सिग्नल जिसमें मच्छर वगैरह ब्लर वगैरह कुछ ऐसा चलता रहता था और फिर भी हम टीवी देखते थे। लेकिन ज़माना बदला, सिस्टम बदला, उसके बाद वही टीवी में एनालॉग जो सिग्नल आया करते थे वो बंद हुए। उसके बाद आया डिजिटल और डिजिटल आया डिजिटल सेट टॉप बॉक्स। आज मार्केट में डिजिटल सेट टॉप बॉक्स आ चुके हैं, केबल टीवी वाले डिजिटल सेट टॉप बॉक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। तो वो डिजिटल सेट टॉप बॉक्स बहुत घर पर लगे हुए हैं, लेकिन फिर भी उसमें हम अपनी टीवी चला रहे हैं आरसीए केबल से। आरसीए केबल क्या कहते हैं दोस्तों, आरसीए केबल थ्री थ्री कलर की होती है, रेड, वाइट, येलो। देख रहे होंगे, ये वाली केबल को हम आरसीए केबल बोलते हैं। तो आज भी बहुत से लोग इसी केबल आरसीए केबल से tv channel देख रहे हैं, जो कि एचडी चैनल दिखाती है ये केबल। बात समझिए, यानी ये केबल लगाकर आप किसी भी सेट टॉप बॉक्स में स्टैंडर्ड डेफिनेशन वाले चैनल देख सकते हैं। धुंधले दिखेंगे, ब्लर दिखेंगे, क्लियर आपको नहीं दिखेंगे। आपको अपने सेट टॉप बॉक्स में एचडीएमआई केबल से टीवी देखना है। याद रखें, एचडीएमआई केबल कुछ इस तरीके से होती है, लेकिन अगर आपके बॉक्स ही ना हो एचडीएमआई वाला तो आपको बॉक्स परचेस करना रहेगा, तब जाके आप tv channel देख सकते हैं।
तो दोस्तों ये तो हो गया cable, और मैंने cable के बारे में जानकारी दे दी। आज का वीडियो कंप्लीट होने वाला है दोस्तों, थोड़ा वीडियो बड़ा होगा लेकिन आप देखना तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी कि आखिर टीवी के लिए क्या बेस्ट है। चलिए हम box cable टीवी छोड़ देते हैं। दूसरा ऑप्शन क्या है? दूसरा ऑप्शन है दोस्तों हमारे पास डीटीएच, जिसको, जिसकी फुल फॉर्म आप जानते हैं डायरेक्ट टू होम। तो डायरेक्ट टू होम जैसे हमारे इंडिया में बहुत सी कंपनी दे रही है, एयरटेल दे रही है, Videocon, Tata Sky, Sun TV, Dish TV, तमाम तरह की, और फिर ही तो हमारा डीटीएच चल ही रहा है प्रसार भारती का। तो वो क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट टू होम सर्विस दे रहे हैं, यानी एक आपको dish एंटीना लगेगा छत पर, जिसको हम छतरी भी कह सकते हैं, छोटी सी दो फीट की, उसमें एक एल एन बी लगती है। आप देख रहे होंगे इस तरीके से छतरी आपके छत पर लगी हुई होगी, नीचे सेट टॉप बॉक्स कनेक्ट होता है और फिर आपके टीवी में चैनल चलते हैं। एच डी एम आई उसमें भी आर सी ए cable लगती है और H D M I cable लगती है, दोनों cable उसमें भी लगती हैं। अब आपको कौन सी cable से चैनल देखना है वो आपके ऊपर है। अगर आप एच डी देख रहे हो तो please H D M I cable से ही चलाएं, जिससे कि आपको क्वालिटी एच डी की दिखाई दे। तो ये हो गया डी टी एच। अब आज की तारीख में एक नया ऑप्शन आ गया है दोस्तों, नया, जिसको बोलते हैं IPTV. अब IPTV क्या है दोस्तों? इंटरनेट प्रोटोकॉल टीवी। इसको कोई भाषा, सीधी सी बात है, भाषा में समझाएं तो जो इंटरनेट के माध्यम से tv channel चलते हैं उसको हम IPTV बोलते हैं, सीधी सी बात है। यानी इसका मतलब यह है कि आपके घर में कोई न्यू टीवी लेके आए तो वो स्मार्ट तो होगी, एंड्रॉयड होगी, उसमें ऐप्स वगैरह चल ही रहे होंगे, नेटफ्लिक्स, अमेजोन वगैरह। तो आपको किसी तरह का box खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी टीवी, SMART TV में IPTV देख सकते हैं। बस आपको चाहिए इंटरनेट। तो इंटरनेट चाहिए तो इंटरनेट का माध्यम आप समझ ही गए होंगे कि आपको इंटरनेट फाइबर कनेक्शन लगवाना रहेगा। किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, जियो, एयरटेल, एक्साइटेल, बहुत सारी कंपनियां चल रही हैं। या फिर आपके पास फाइव जी मोबाइल हो तो उसमें अनलिमिटेड इंटरनेट मिल रहा है, तो उसके माध्यम से भी आप अपनी टीवी में कनेक्ट करके चैनल देख सकते हैं। तो IPTV देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? IPTV देखने के लिए आपके टीवी में कोई भी एक्स्ट्रा box कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं है। SMART TV है, प्ले स्टोर वगैरह में उसमें जाएंगे, ऐप स्टोर में, तो कोई भी ऐप डाउनलोड कर लीजिए जिसमें कि यूज़र नेम, पासवर्ड और यूआरएल डलता हो, तीनों चीज़ें डलती हों, तो बस तीनों चीज़ें ही डालना है। <laughs> ऐप डाउनलोड करने के बाद वो डलती हो तो तीनों चीज़ें डालकर आप जैसे ही उसको लॉगिन करेंगे लॉगिन हो जाएंगे। बहुत सारे चैनल और वेब सीरीज, मूवीज, बहुत सी बहुत सा कंटेंट आपको IPTV में मिल जाएगा। अगर IPTV इंस्टॉलेशन में या फिर कहीं किसी चीज़ में समस्या आ रही है तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, या फिर मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं शेयर कर दूंगा, वहां से आप जानकारी ले सकते हैं। तो आज डिजिटल हो गया, इस वजह से IPTV चल रही है। IPTV ने हर चीज़ का इलाज कर दिया है। अब बात करें कि हम cable टीवी, cable टीवी में एक फिक्स चैनल आते हैं दोस्तों, जानकारी ले लीजिए। डीटीएच में एक फिक्स चैनल आते हैं क्योंकि वो सैटेलाइट से चलता है, क्योंकि सैटेलाइट की जो कैपेसिटी रहती है ट्रांसपोंडर की दोस्तों, क्योंकि जो सैटेलाइट लॉन्च होता है तो उसमें ट्रांसपोंडर की कैपेसिटी रहती है। K U band satellite, C band, मतलब सैटेलाइट में बैंड ले होते हैं तो के you band रहता है उसमें, सी बैंड रहता है, का बैंड रहता है, के ए बैंड, इसी तरीके से उसमें बैंड रहते हैं। तो हमारा जो जो दो फीट का dish एंटीना लगा हुआ है छत पर, उस वो के you band receive करता है दोस्तों। तो के you band जो रिसीव करता है तो सैटेलाइट में कितने बैंड की कैपेसिटी है उससे ज़्यादा वो सैटेलाइट नहीं दिखा सकता चैनल। इसका मतलब ये है कि सैटेलाइट से एक फिक्स क्वांटिटी में चैनल आ सकते हैं आपकी टीवी में, बहुत सारे चैनल नहीं आ सकते हैं। लेकिन अगर हम IPTV की बात करें तो इंटरनेट में ऐसा कुछ बंदिश नहीं है। IPTV में हजारों चैनल, हजारों मूवीज, बहुत सारी वेब सीरीज, सब कुछ कंटेंट उसमें मिल सकता है। तो आज का वीडियो आप लोग समझ गए होंगे मेरा उद्देश्य बनाने का क्या था कि आपको टीवी में चलाना क्या है बेसिकली, वो चीज़ आप लोगों के लिए मैंने बन-, बताई। और बाकी की अगर कुछ समझ में नहीं आएगा तो कमेंट तो कर ही देना दोस्तों। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो, और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, जिससे कि बहुत लोग टीवी तो खरीद लाते हैं, फिर मार्केट में बॉक्स खरीदते फिरते हैं, उनको भी समझ में आ जाए कि भैया टीवी ले आए, आप कुछ लेना ही नहीं है। तो ये चीज़ें आज के वीडियो मैंने बताई। अगर आपको अच्छी लगी हो, समझ में आया हो, कुछ नॉलेज मिली हो तो सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक कर दें। लाइक तो बनता है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, बाय।